बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। यह है tasty kitchen SA. आज हम बनाएंगे Resturant style peri peri bites और इसके लिए सबसे पहले हम आलू को उबाल लेंगे और उबालने के बाद आप उनको मैश कर लें। मैश करने के बाद हम इसमें शामिल कर देंगे नमक, मिर्च, अदरक पाउडर, सब्ज़ धनिया और सब्ज़ मिर्चें बारीक काट कर, काला नमक शामिल करेंगे, सूखा धनिया और उसको हमने कूट लेना है, कूट के शामिल करेंगे। और इन तमाम चीज़ों को इसके अलावा हम इसमें शामिल करेंगे थोड़ा सा चाट पाउडर भी। अच्छा जी, और उसके बाद हमने इन तमाम चीज़ों को यकजान कर देना है, आलूओं को और इन तमाम मसाला जात को मिला लेंगे। मिलाने के बाद हमने मिर्चों को धो लेना है और मिर्चें होंगी बड़े साइज़ की। मिर्चों को धोने के बाद खुश्क कर लें और इसके अंदर जितने भी सीड हैं वो आप निकाल दें। मिर्चों को खाली कर लेंगे और यहाँ ये बात याद रखें कि ये सीड आप ज़ाया ना करें, बल्कि इनको आप इकट्ठा कर लें और नेक्स्ट टाइम जब आप कोई भी हांडी वगैरह पकाएं तो ये आपके सीड जो हैं वो काम आ जाएंगे। अच्छा, तो इसके बाद हमने क्या करना है कि इस बैटर को हम इन मिर्चों में भर देंगे और तमाम मिर्चें इस तरह से हमने इस बैटर के साथ भर लेनी। आलू का बैटर हमने थोड़ा सा ज़्यादा तैयार किया था। यही बैटर जो है हम अपने हाथ के ऊपर फैलाएंगे और फैलाने के बाद हमने इन मिर्चों को इस बैटर से ढक देना है। तमाम तरफ से अच्छी तरह से दबा दबा कर हम आलू का बैटर इन मिर्चों के ऊपर चढ़ा देंगे। अगर थोड़ी सी जगह से कहीं बच जाती है तो आप आलू का पैच लगाएंगे, बहुत अच्छे तरीके से कवर हो जाएगा। तमाम मिर्चों को हमने इस तरह से आलू के बैटर के साथ हमने ढक दिया है। अब हमें बेसन चाहिए और बेसन में थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसमें हमें थोड़ा सा डालना है सिर्फ चाट पाउडर, और कोई चीज़ शामिल नहीं करेंगे। बैटर जो है वो थोड़ा सा थिक होना चाहिए। चलें जी, ये हमारी तैयार हो गई है। अब हमने क्या करना है कि हमें मिर्चों को पहले बेसन में हम उसको कोट करेंगे और उसके बाद हम ब्रेड क्रम्स में कोट करेंगे। कोट करने के बाद तमाम मिर्चों को हमने डीप फ्राई करना है। प्री हीट कर लें पहले ऑयल को और उसके बाद आप इसको फ्राई कर लें। जब आपको महसूस हो कि एक तरफ से कलर आ गया है तो आप इसको पलट दें। तमाम तरफ से यकसा कलर आ जाए, बड़ा प्यारा गोल्डन सा कलर आ जाए तो आप इन मिर्चों को डिश आउट करें और ketchup के साथ या इमली की चटनी के साथ या जिसके चाह-, साथ चाहें आप इसको खाएं और इन्जॉय करें। अल्लाह हाफिज़।